ekadeshi का व्रत करने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है, शत्रु पक्ष पर विजय प्राप्त होती है। भक्तजन ekadeshi का प्रसाद घर में बनाएं। रसोई घर में प्रसाद बनाते समय अक्सर लोग गलती कर देते हैं कि जैसे कि किसी तेल या घी में पहले से कोई चीज तली होगी ना, उसी तेल का दोबारा इस्तेमाल कर लेते हैं। ऐसा मत कीजिए। घी, मसाले, तेल साफ लीजिए। साथ ही अगर ekadeshi का भोजन बनाने के लिए घी का प्रयोग किया जाए तो बहुत ही बढ़िया होगा, लेकिन यदि ये संभव नहीं है तो आप मूंगफली का तेल ले लीजिए, सनफ्लावर का तेल ले लीजिए। साथ ही कोई भी मसाले आटे वाले हाथ से उपयोग में नहीं हो या उसमें हल्दी गिरी भी नहीं हो, इसका उपयोग नहीं करें। साफ मसाले ही प्रयोग करें। कोशिश करें रसोई घर में प्याज लहसुन नहीं हो, प्रसाद खुद बनाएं, नौकर से नहीं बनवाएं। जूते चप्पल पहनकर प्रसाद नहीं बनाएं। प्रसाद बनाते समय किसी की चुगली नहीं करें। यदि आप लिक्विड बनाना चाहते हैं तो आप नींबू पानी बना सकते हैं, जलजीरा बना सकते हैं। बस उसमें ऐसा कोई मसाला मत डालना जिसमें अन्न का प्रयोग किया गया हो या फिर बाहर का कोई मसाला हो। ना जाने बाहर के मसाले में क्या डला हुआ हो, क्या ना डला हुआ हो। नमक भी आपको सेंधा लेना है। ekadeshi प्रसाद जो भी आप तैयार कर रहे हैं उसमें तुलसी पत्र जरूर डालें। तुलसी पत्र जोड़े में होने चाहिए, सिंगल नहीं होना चाहिए। तुलसी पत्र के साथ ही प्रभु भोग स्वीकार करते हैं, लेकिन तुलसी पत्र एक दिन पहले तोड़कर रखें, ekadeshi वाले दिन नहीं तोड़ें। ekadeshi को तुलसी नहीं तोड़ते। प्रसाद में तुलसी पत्र डालकर प्रभु को भोग अर्पित करने के बाद ही आप प्रसाद ग्रहण करें, पहले नहीं।